म्यूचुअल फंड में कुछ ऐसी risky कैटेगरीज हैं जिनसे बचकर निकलना ही बेहतर है। जी हाँ, अगर आप एक नए इन्वेस्टर हैं तो फिर आपको इन risky mutual fund categories में Invest करने से बचना चाहिए। अगर बिना जानकारी के आपने केवल return को देखते हुए इसमें Invest करने का सोचा तो फिर आपकी मेहनत की कमाई इसमें फंस सकती है। तो कौन सी है वह risky fund categories, जानेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले मैं आपको किसी एक लार्ज कैप फंड के returns को दिखाना चाहूंगा। जो म्यूचुअल फंड हमने यहाँ पर उदाहरण के लिए लिया है वह है HDFC index fund का सेंसेक्स प्लान। हालांकि पिछले एक डेढ़ साल से शेयर बाजार उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है, फिर भी इसने लगभग 6.75% के return दिए हैं। और उसके बाद आप देख सकते हैं कि तीन साल, पांच साल, सात साल और दस साल में इसका 12 से 15% के बीच का return रहा है, जो एक प्रकार से कंसिस्टेंट माना जा सकता है। अब अगले फंड के return पर ध्यान दें जिसका नाम है HDFC housing opportunity fund, जो एक प्रकार का थीमेटिक या सेक्टोरल म्यूचुअल फंड है जो किसी खास तरीके के सेक्टर में ही Invest करता है। इसके पिछले एक साल और तीन साल के return को देखें और फिर उसके बाद इसके पांच साल के return को जब देखेंगे तो पाएंगे कि अचानक ही यह कम हो गया है। तो कुल मिलाकर के इसके returns में कंसिस्टेंसी नहीं दिखती है। चलिए अगले फंड की बात करें जिसका नाम है Invesco India credit risk fund, जो एक डेट फंड है। अब चूंकि ये एक डेट फंड है तो फिर इसके returns भी इक्विटी जैसे नहीं रहेंगे, पर आप इसके पिछले एक साल, तीन साल, पांच साल और सात साल के return को देख करके यह समझ सकते हैं कि इसमें भी कंसिस्टेंसी बिल्कुल भी नहीं है और बहुत ही अधिक उतार चढ़ाव है, जबकि यह एक डेट फंड है। अब अगला आपके सामने है एक और डेट फंड जिसका नाम है यूटीआई बॉन्ड फंड। यह एक long term debt fund है और आप इसमें भी देख सकते हैं कि जहां पिछले एक सालों में स्टॉक मार्केट में बिल्कुल भी return नहीं है, वहीं इसने सवा ग्यारह प्रतिशत के returns दिए हैं। पर इसके पिछले पांच साल, सात साल और दस साल के returns जब आप देखेंगे तो पाएंगे कि वह काफी कम है। तो अभी इन फंड के returns को कंपेयर करके आपको क्या समझ में आया? कुल मिलाकर के लॉन्ग टर्म में देखा जाए तो इनमें से किसी फंड के returns में कंसिस्टेंसी बिल्कुल भी नहीं है और इनमें बहुत ही अधिक उतार चढ़ाव है। इससे प्रॉब्लम क्या है कि मान लें अधिकतर निवेशक लंबा नजरिया लेकर के म्यूचुअल फंड में Invest करते हैं और अगर आपने अपने लॉन्ग टर्म के लिए इस प्रकार के म्यूचुअल फंड में Invest किया हो तो हो सकता है कि जब आपको पैसे की जरूरत हो उस समय इसका परफॉर्मेंस बढ़िया ना चल रहा हो, बजाय इसके कि आपने इसमें काफी समय से अपना इन्वेस्टमेंट बना के रखा है। तो यहाँ एक बात तो तय है कि अगर फंड सिलेक्शन सही नहीं है तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट भी कई बार फायदेमंद साबित नहीं होता है। इसलिए मैं कहता हूं कि अगर आप एक नए निवेशक हैं और आपने हाल ही में इक्विटी या फिर डेट में एक्सपोजर लेना चालू किया है किसी म्यूचुअल फंड के माध्यम से, तो फिर इस प्रकार के म्यूचुअल फंड में Invest करने से बचें। पर एक बात आपने ध्यान दी होगी कि इस प्रकार के फंड्स में कई बार returns तो काफी अच्छा बन जाता है, पर उसे टाइम करना बहुत ही मुश्किल है और हो सकता है कि यह काम एक बहुत ही एक्सपीरियंस्ड इन्वेस्टर जिसको सभी चीजों की समझ हो वह अच्छे से कर सकता हो, पर नए निवेशकों के लिए इस प्रकार के फंड से दूर रहना ही बेहतर है। दोस्तों, अगर आपको लगता है कि इस वीडियो से आपको कुछ नया सीखने को मिला है तो आप इसे लाइक जरूर करें और ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब चलिए बात करते हैं कि अगर आप एक न्यू इन्वेस्टर हैं तो फिर आपको किस प्रकार की म्यूचुअल फंड कैटेगरी में Invest नहीं करना चाहिए। सबसे पहले प्रकार की कैटेगरी है थीमेटिक या सेक्टोरल म्यूचुअल फंड। जी हाँ, यह एक ऐसी कैटेगरी है जिसमें बहुत ही अधिक रिस्क है और साथ ही साथ बहुत ही धुआंधार returns देने की क्षमता भी है। और ऐसा इसलिए है क्योंकि यह फंड साइक्लिक होते हैं और किसी खास थीम या सेक्टर पर ही बेस्ड होते हैं। थीमेटिक सेक्टर में सही इन्वेस्टमेंट के लिए सही फंड को सही समय पर लेना आवश्यक है और सबसे बड़ी चीज है इसमें सही समय पर निकल जाना, नहीं तो आप उसमें बुरी तरह से फंस सकते हैं। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल दूं, एक थीमेटिक म्यूचुअल फंड जिसका नाम है आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल technology फंड, और कोविड के बाद से ही इस फंड में जो रैली चालू हुई थी वो बहुत ही शानदार थी। पर अगर आप इसके पिछले एक साल का return देखेंगे तो आपको नेगेटिव में भी दिख जाएगा। और ऐसा इसलिए है क्योंकि अभी पिछले एक साल से आईटी सेक्टर बिल्कुल भी परफॉर्म नहीं कर रहा है। तो यही थीमेटिक mutual funds की सबसे बड़ी परेशानी भी है और इन सब चीजों के बारे में जानकारी जुटाना एक नए निवेशक के लिए बहुत ही मुश्किल है। नए इन्वेस्टर्स किसी भी डाइवर्सिफाइड म्यूचुअल फंड में लॉन्ग टर्म के लिए Invest करने का सोच सकते हैं, पर यही काम वे लोग सेक्टोरल म्यूचुअल फंड में नहीं कर सकते हैं। अगर लंबे समय की बात करें तो आप देखेंगे कि ऐसे म्यूचुअल फंड की परफॉर्मेंस काफी कमजोर रहती है। अब चलिए अगले कैटेगरी की बात करें जिसमें आपको इन्वेस्टमेंट करने से बचना चाहिए, वह है credit risk fund. तो सबसे पहले तो यह समझ लें कि आखिर ये credit risk fund होता क्या है। Credit risk fund एक प्रकार से डेट म्यूचुअल फंड होते हैं और यह बहुत ही लो क्रेडिट क्वालिटी वाले बॉन्ड्स में Invest करते हैं। अब आप पूछेंगे कि यह क्यों हाई क्रेडिट क्वालिटी वाले बॉन्ड्स में Invest नहीं करते? तो ऐसा इसलिए है कि अगर ये लोग हाई क्रेडिट क्वालिटी बॉन्ड में Invest करेंगे तो उसमें इंटरेस्ट भी कम मिलेगा, और अगर ये लोग लो क्रेडिट क्वालिटी वाले बॉन्ड्स में Invest करते हैं तो फिर इनको इंटरेस्ट भी अधिक मिलेगा, जिससे ओवरऑल इस फंड का return भी बढ़ेगा। इसके अलावा जो क्रेडिट रेटिंग एजेंसियां होती हैं जैसे क्रिसिल, वह हर तिमाही क्रेडिट रेटिंग को अपग्रेड या डाउनग्रेड करती हैं और यह फंड मैनेजर उसी ताक में लगे रहते हैं कि अगर कोई लो क्रेडिट क्वालिटी वाला बॉन्ड अपग्रेड हो गया तो फिर उन्हें return भी काफी अच्छा मिलेगा। दोस्तों, बॉन्ड की रेटिंग कैसे की जाती है इसके ऊपर मैंने एक डिटेल्ड वीडियो बनाई है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जाकर के उसे देख सकते हैं। तो इस लिहाज से credit risk fund एक डेट फंड होते हुए भी बहुत ही अधिक risky है, क्योंकि इसमें return तो अधिक मिल सकता है मगर उसमें डिफॉल्ट होने की संभावना भी बहुत अधिक है। जैसे मान लें किसी कंपनी का बॉन्ड जो किसी फंड मैनेजर ने लिया है वह कंपनी समय पर लोन नहीं चुका पाती है और डिफॉल्ट घोषित हो जाती है, तो फिर उसकी रेटिंग डाउनग्रेड हो जाएगी और इस लिहाज से वह म्यूचुअल फंड का return भी डाउन हो जाएगा और इस तरह से आपका पैसा उसमें फंस सकता है। तो नए निवेशक ध्यान दें और किसी के बोलने पर भी credit risk fund में इन्वेस्टमेंट बिल्कुल भी ना करें। अब अगली कैटेगरी है जिसमें न्यू इन्वेस्टर्स को Invest नहीं करना चाहिए, वह है long term debt fund. यह फंड ऐसे होते हैं जिसमें बॉन्ड्स की मैच्योरिटी पांच साल या उससे अधिक ही रहती है। अब आप पूछेंगे कि मैच्योरिटी से इसमें क्या रिस्क है, तो Long term debt fund में सबसे बड़ा रिस्क है इंटरेस्ट रेट में होने वाले बदलाव का। देखिए, आपको पता ही है कि हर तिमाही आरबीआई द्वारा ब्याज दरों में कुछ ना कुछ बदलाव किया जाता है। तो इस तरह से अगर आपके फंड की मैच्योरिटी बहुत ही लंबी है तो फिर इन समय में लगातार ब्याज दरों में उठापटक चलती रहेगी, जिसका सीधा प्रभाव इस फंड के एनएवी पर पड़ेगा। तो कुल मिलाकर के समझ लें कि जब जब इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा तब ऐसे mutual funds बढ़िया returns नहीं देंगे। इस प्रकार के म्यूचुअल फंड में भी अधिक return पाने के लिए सही समय पर एंट्री और सही समय पर एग्जिट करना बहुत ही जरूरी है, तभी इसमें आपको बढ़िया फायदा हो सकता है। और इन सभी कारणों से मैं कहता हूं कि long term debt fund एक साधारण और नए निवेशक के लिए काफी risky है। वैसे अगर नए निवेशक चाहें तो फिर वह लोग अल्ट्रा शॉर्ट टर्म डेट या फिर लिक्विड फंड में Invest कर सकते हैं, जो कि एक डेट फंड ही है। अगर आप जानना चाहते हैं कि यह डेट फंड क्या है और कैसे काम करते हैं तो इसके लिए हमने एक पूरी प्लेलिस्ट बना रखी है, जिसे आप देख सकते हैं यहाँ से।